Hey guys welcome back to yayav so आज की इस वीडियो में हम इस रिनॉल्ट ट्राइबर के बारे में बात करेंगे, जिसको मैं एक मिनी अफोर्डेबल इनोवा भी कह सकता हूँ। अब अफोर्डेबल इनोवा इसको क्यों कहूँ? क्योंकि देखो, गाड़ी आपकी काफ़ी ईजिली बजट के अंदर आती है, दस लाख रुपए के अंदर आ जाती है गाड़ी। सेवन सीटर एक कार है तो family के हिसाब से गाड़ी बहुत बढ़िया है और अच्छी खासी इसके अंदर आपको स्पेसिंग मिल जाएगी। गाड़ी की मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा नहीं है, माइलेज यहाँ पर आपको अच्छा मिल जाता है। और सबसे मेन बात, गाड़ी को ग्लोबल एनकैप में फोर स्टार रेटिंग मिल रखी है। मतलब जो लोगों को लगता है कि यार रिनॉल्ट की गाड़ियाँ सेफ नहीं होती है या फिर सेफ्टी रेटिंग इस गाड़ी की कम है, तो यहाँ पर आपको फोर स्टार रेटिंग मिल रही है। तो सेफ्टी के मामले में अब ये गाड़ी भी पीछे नहीं है। तो अब इस ड्राइवर के बारे में बात करते हैं तो ये इसका आर एक्स एल मॉडल है। सबसे ज़्यादा इसका वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। यहाँ पे वैसे बेसिकली इस गाड़ी में आपको चार मॉडल मिलते हैं, आर एक्स ई, फिर आर एक्स एल, फिर आर एक्स टी और आर एक्स जेड. फिर उसी में आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन मिल जाएगा। ऑटोमेटिक में आपको ए एम टी गियर बॉक्स मिलता है फाइव स्पीड का। मैनुअली भी यहाँ पर आपको फाइव स्पीड का ट्रांसमिशन मिलेगा। तो चार मॉडल यहाँ पर आपको मिलते हैं और ये आर एक्स एल है, सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है, सबसे ज़्यादा यही मॉडल बिकता है। ठीक ठाक फीचर्स इसमें आपको मिल जाएंगे। और ये वाले मॉडल का आपको जो ऑन रोड प्राइस है वो अराउंड साढ़े सात लाख रुपए, सात लाख पचपन हज़ार रुपये तक पड़ जाता है। सारे एक्सेसरीज, आर टी ओ, इंश्योरेंस, जितनी भी चीज़ें सब कुछ मिला मुलू के। बाकी अगर कोई ऑफर्स हैं, डिस्काउंट है, कुछ भी चल रहा हो तो इनका कॉन्टैक्ट नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। मैं हल्द्वानी के रेनॉल्ट शोरूम में हूँ, तो डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रखा है, आप इनको कॉन्टैक्ट करें। सारी इन्फॉर्मेशन कार से रिगार्डिंग यहाँ पर आपको मिल जाती है। तो ड्राइवर के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले इंजन की बात कर लेते हैं, क्योंकि मैंने अभी इसका बोनेट खोल रखा है तो ऐसे गैपिंग नहीं होती है, मैंने अभी इसका बोनेट खोल रखा है। तो इंजन की यहाँ पे हम बात करेंगे तो इसमें आपको हज़ार सीसी का three cylinder energy petrol engine मिलता है। एनर्जी पेट्रोल इंजन इसका नाम है, जो जनरेट करता है seventy one B H P and ninety six newton metre of torque. और कंपनी इस कार पे ट्वेंटी का माइलेज क्लेम करती है, तो अच्छा माइलेज यहाँ पे मिल जाएगा। तो काफ़ी इजीली मेरे ख्याल से आप शहर के अंदर तेरह से चौदह तक का माइलेज कार से निकाल लेंगे। और फोर्टी लीटर की इस गाड़ी में आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। रोड कंडीशन के हिसाब से भी गाड़ी अच्छी है, क्योंकि यहाँ पर आपको 182 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जो कि ठीक है। तो यहाँ पर आपको छोटे मोटे जो पॉट होल्स होते हैं या स्पीड ब्रेकर्स होते हैं, उनकी दिक्कत यहाँ पर आपको नहीं करनी पड़ेगी। और फ्रंट लुक की बात करें, फ्रंट लुक से गाड़ी का जो लुक है ठीक है, थोड़ा सा शार्प ही यहाँ पे आपको लुक मिल जाएगा। हेडलैम्प्स की बात करें तो अच्छी बात मुझे ये लगती है कि यहाँ पर आपको हेलोजन में हेडलैम्प्स है, लेकिन प्रोजेक्टर सेटअप यहाँ पर आपको मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। एक अफोर्डेबल गाड़ी है। प्रोजेक्टर का फ़ायदा यहाँ पर ये होता है, नॉर्मल जो हेड हेलोजन जो हेडलैम्प होते हैं उससे अच्छे होते हैं, इनका जो फोकस होता है वो काफ़ी अच्छा होगा। बाकी जो इंडिकेटर्स हैं नॉर्मल वो आपको यहाँ पर हेलोजन में मिल जाते हैं। हाँ, इस मॉडल में आपको डीआरएल नहीं मिलते, वो खाली आपको टॉप मॉडल्स में मिलेंगे। तो फ्रंट लुक कुछ इस तरह से दिखेगा। साइड प्रोफाइल की यहाँ पर हम बात करते हैं तो इसमें आपको ऑब्वियसली यहाँ पर आपको स्टील रिम मिलेंगे 14 इंच के। अगर आप ऊपर के मॉडल में जाते हैं टॉप मॉडल्स में तो वहाँ पर आपको 15 इंच की व्हील्स मिल जाएँगे। और टायर की अगर प्रोफाइलिंग बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको 165 80 R 14 की यहाँ पर आपको प्रोफाइलिंग मिल जाती है। बाकी सस्पेंशन सेटअप इसका थोड़ा सॉफ्टर साइड को है, ताकि आपको एक अच्छा कंफर्ट, आपको और आपकी family को एक अच्छा कंफर्ट मिल सके। यहाँ पर आपको बॉडी में आपको इंडिकेटर की प्लेसमेंट मिल जाएगी और यहाँ पर आपको इस तरह के ओ मिल जाएँगे। मैनुअली आप इसको फोल्ड करेंगे और इसको एडजस्ट भी आप अंदर से मैनुअली करेंगे। इलेक्ट्रिक वाला ऑप्शन नहीं मिलता, वो ऊपर के मॉडल्स में मिलेगा आपको। और जो साइड प्रोफ़ाइल है कुछ इस तरह से है। व्हील बेस यहाँ पर आपको अच्छा मिल जाता है तो, तो गाड़ी के अंदर जो स्पेसिंग है वो आपको अच्छी मिल जाएगी। और गौर करने वाली बात यह है कि अगर आप डोर के साइज़ को देखेंगे, पीछे वाला स्पेशली जो डोर है वो काफ़ी बड़ा है, तो आप देख सकते हैं काफ़ी वाइड ये ओपन होता है, तो अंदर बाहर आप बहुत ईजिली यहाँ से कर सकते हैं, बहुत वाइड है। विंडो का साइज़ भी बहुत बड़ा है, तो यहाँ पर आपको जो विजिबिलिटी है वो अच्छी मिल जाएगी। ऊपर आपको फंक्शनल रूफ रेल्स मिल जाएँगे, तो ऊपर भी आप थोड़ा बहुत लोड कैरी कर सकते हो। हाँ, पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे और फ्रंट में आपको यहाँ पे डिस्क ब्रेक मिलते हैं। मतलब बाकी तो मैं बता ही चुका हूँ, फोर्टी लीटर की इस गाड़ी में आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी। पीछे का लुक दिखाऊं तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा यहाँ पे। और यहाँ पर आपको देखें तो स्प्लिट टाइप में आपको टेल लैम्प मिल जाएँगे, बैक लाइट, इंडिकेटर लाइट, ये सब आपको हेलोजन में मिलती है। ड्राइवर आपको इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा। हाँ, इस मॉडल में आपको कैमरा नहीं मिलता, इसके ऊपर वाले मॉडल में आपको कैमरा मिल जाएगा। नीचे यहाँ पर आपको तीन पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। एग्जॉस्ट टेल पाइप इसका इस तरफ को मिलेगा। और इसकी जरा डिग्गी खोलते हैं। वैसे इस गाड़ी की जो डिग्गी है वो मतलब स्पेसिंग वहाँ पे बहुत अच्छी है। सेवन सीटर वैसे गाड़ी है, तो इस तरह से सीट यहाँ पे लगी होगी। अगर आप इन सीट्स को इस, इस तरह से फोल्ड कर देंगे, जैसे मैंने एक कर रखी है पहले से, अगर आप दोनों सीट को यहाँ फोल्ड करते हो तो यहाँ पर आपको मैसिव अमाउंट में 625 लीटर की बूट स्पेस मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी है। तो काफ़ी सारा स्टफ आप यहाँ पे कैरी कर लेंगे। दो बहुत आराम से यहाँ पे जो बड़े बैग होते हैं, बड़े लगेज बैग होते हैं, वो बहुत आराम से आ जाएँगे। बाकी छोटा मोटा सामान भी काफ़ी सारा आएगा। अगर स्पेसिंग ये भी आपको कम पड़ती है तो 60-40 स्प्लिट सीट का भी ऑप्शन है, तो उनको भी आप फोल्ड कर सकते हो, तो वहाँ से आपको और भी अच्छी स्पेसिंग मिल जाएगी। बाकी टूल किट वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। हाँ, स्पेयर व्हील के लिए आप यहाँ से एक्सेस नहीं कर सकते। स्पेयर व्हील आपको जैसे बड़ी गाड़ी में इनोवा में होता है, वो यहाँ आपको नीचे इस तरह से दे रखा है। तो स्पेसिंग पीछे वैसे आपको अच्छी मिल जाएगी। और यहाँ पे छोटी सी स्पेसिंग है, तो पीछे बच्चे अगर जो छोटी कोई बैठता है तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ मिल जाएगी इस तरह से रखने के लिए, या पकड़ सकते हो यहाँ पर आप। और पीछे भी छोटा सा यहाँ पे आपको विंडो मिल जाएगी। तो एक्सटीरियर तो हमने देख लिया कार का, अब इंटीरियर की यहाँ पे बात करेंगे। सबसे पहले सीटिंग कंफर्ट की बात करते हैं और पीछे की सीट्स की यहाँ पर हम बात करेंगे।
तो यहाँ पे एक सबसे अच्छी बात मुझे लगी, गाड़ी में स्पेसिंग की कोई कमी नहीं है। जस्ट लुक एट दिस, जो लेग रूम स्पेस है वो आपको कितनी ह्यूज अमाउंट में मिलता है। तो अगर कोई लंबा आदमी बैठेगा तो बहुत आराम से बैठ सकता है और बीच में से कोई हब भी नहीं है तो काफ़ी ईजिली आप इधर से उधर स्लाइड भी कर सकते हो। और जो इसमें अंडर थाई सपोर्ट है वो भी मुझे अच्छा मिल जा रहा है और बैक सपोर्ट यहाँ पर आपको अच्छा मिल जाएगा। दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट का यहाँ पर आपको ऑप्शन है, तो हेड सपोर्ट भी ठीक ठाक मिल जाएगा आपको अच्छे से और अच्छी अमाउंट में यहाँ पर आपको हेडरूम स्पेसिंग भी मिल जाएगी। तो जैसा मैं कह रहा था, family के हिसाब से गाड़ी काफ़ी अच्छी, काफ़ी अच्छे से आप यहाँ पे कंफर्टेबल होकर बैठ सकते हो। तीन लोग यहाँ पे बहुत आराम से बैठ सकते हैं और अगर दो अगर हेल्थी लोग भी यहाँ पे बैठेंगे तब भी बीच में एक पतला बंदा थोड़ा सा एडजस्ट होकर बैठ जाएगा, लेकिन बैठ जाएगा। तो तीन लोग यहाँ पर बैठ सकते हैं और लेग रूम में उसको भी कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मैं बीच में बैठता हूँ यहाँ पे इस तरह से, तो आप देख सकते हो मैं बहुत आराम से बैठ गया और मतलब कोई दिक्कत नहीं। वैसे सीट थोड़ी पीछे हो रखी है, लेकिन लेग रूम स्पेस यहाँ वाले जो बीच में बैठेगा बंदा उसको भी अच्छा मिल जाएगा। और यहाँ पे डोर में देखेंगे तो स्पीकर की प्लेसमेंट मिलती है, वाटर बॉटल होल्डर मिल जाएगा, कुछ एडिशनल स्पेसिंग भी यहाँ पर आपको मिल जाती है। हाँ, एक बात अच्छी है कि इसमें आपको चारों दरवाजों में पावर विंडो का ऑप्शन मिल जाता है, तो हर दरवाजे को आपको मैनुअली नहीं घुमाना पड़ेगा ओल्ड फैशन की तरह, इस तरह से पावर विंडो मिल जाएगी। और फ्रंट का व्यू कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको देखने को मिलता है और जो फिट फिनिशिंग है वो भी यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है। पता नहीं इसको देख के वैसे मुझे महिंद्रा की गाड़ी की याद आ रही है, लेकिन फिट फिनिशिंग यहाँ पे भी आपको अच्छी मिलेगी। ऐसे कोई इशू नहीं आएगा आपको यार यहाँ पे से बहुत पैनल में बहुत गैपिंग हो गई है, यहाँ पे से पार्ट बहुत लूज हो गया है, ऐसी कोई दिक्कत तो यहाँ पर आपको नहीं आने वाली है। तो पीछे कंफर्ट तो यहाँ पर अच्छा है। अब थर्ड रो में चलते हैं, पर पहले मैं ज़रा सीट को फिक्स कर लेता हूँ, फिर थर्ड रो के कंफर्ट की हम बात करते हैं। तो अब थर्ड रो में चलते हैं। थर्ड रो के लिए मैंने एडजस्ट कर दिया। तो देखो थर्ड रो में आप यहाँ से एक्सेस करोगे, इस तरह से सीट को आपको फोल्ड करना पड़ेगा, तब यहाँ से आप थर्ड रो में एक्सेस कर सकते हैं। तो थर्ड रो में चलते हैं। और सीटिंग कंफर्ट की बात करूँ तो एक्चुअल में वैसे देखा है तो पीछे जो सीटिंग की जो कुशनिंग है वो आपको अच्छी मिल जाती है, तो अंडर थाई सपोर्ट आपको अच्छा मिल जाएगा, बैक सपोर्ट यहाँ पर आपको अच्छा मिल जाता है, दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, तो हेड सपोर्ट भी आपको अच्छा मिलता है। ऊपर आपको जो डिसेंट अमाउंट में हेडरूम स्पेसिंग मिल जाएगी। लेकिन जैसा आप देख सकते हैं तो लेग रूम स्पेस मुझे यहाँ पर अच्छा नहीं मिल पा रहा है। तो अगर मैं सीट को अगर मैं इस तरह से फोल्ड कर देता हूँ यहाँ पे, तो सीट को आप थोड़ा आगे पीछे एडजस्ट तो कर लोगे, लेकिन पीछे अगर बच्चे ही बैठेंगे तो ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा। अडल्ट पीछे उतना कंफर्टेबल होके नहीं बैठ पाएगा अगर उसकी हाइट छोटी नहीं है तो। तो पीछे वैसे बच्चे ही बैठे हैं तो ज़्यादा कंफर्टेबल रहेंगे। अब चलते हैं ड्राइवर सीट में और देखते हैं वहाँ पे क्या आपको फंक्शंस मिलते हैं और ड्राइविंग पोजीशन वो कैसी मिलती है आपको। ओके गाइस, तो फ्रंट सीट में मैं आ चुका हूँ और अंदर बैठ के काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। ड्राइविंग पोजीशन एक्चुअली मुझे काफ़ी अच्छी लगी। स्टीयरिंग बिल्कुल ना ज़्यादा पास ना ज़्यादा दूर है, ठीक पोजीशन मीडियम है बिल्कुल। और यहाँ पे बैठ के डैशबोर्ड का डिज़ाइन है वो भी सिंपल सा है और ठीक है, अच्छा लग रहा है देखने में। वैसे अगर यहाँ पे नॉइज़ कैंसिलेशन की अगर मैं बात करता हूँ, जैसे डोर को क्लोज करता हूँ तो कैबिन एक्चुअल में काफ़ी साइलेंट है, मुझे इतना एक्सपेक्ट नहीं था, लेकिन काफ़ी अच्छे से नॉइस कैंसिल कर रहा है, बाहर की आवाज़ ज़्यादा अंदर नहीं आ रही। ये चीज़ मुझे अच्छी लगी, थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही है, लेकिन ठीक है, कोई ऐसा बड़ा इशू नहीं है, तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी। और स्टीयरिंग की बात कर लेते हैं तो राउंड स्टीयरिंग आपको मिलेगा, कोई माउंटेड कंट्रोल्स नहीं है। अगर आप ऊपर के मॉडल जाएंगे तो वहाँ पर आपको ऑब्वियसली माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं। इस तरह से गाड़ी का हॉर्न बजेगा, वाइपर से कंट्रोल आपको इस इधर को मिलेंगे, यहाँ पर आपको लाइट से कंट्रोल है। हाँ, ऑटोमेटिक का ऑप्शन नहीं मिलता, अगर आपको लग रहा है प्रोजेक्टर सेटअप दे रखा है तो ऑटोमेटिक हेडलाइट मिलेंगे, ऐसा नहीं है, नॉर्मल सेटअप यहाँ पर आपको मिल जाता है। चाबी की बात करता हूँ मैं, तो चाबी कुछ इस तरह से मिलेगी आपको नॉर्मल से रिमोट की। यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का बटन मिलेगा, पीछे आपको लोगो मिल जाता है। कार को एक बार ऑन भी कर लेते हैं साथ ही साथ। तो इस तरह से इसका स्पीडोमीटर यहाँ पर आपको मिलेगा, डिजिटल स्पीडोमीटर, फुली डिजिटल तो नहीं है लेकिन डिजिटल इसको हम कह सकते हैं एक तरह से। यहाँ पे देखेंगे अगर आप, ओके गाइस थोड़ा फोकस का इशू आ रहा है यहाँ पे, हाँ अब आप क्लियरली देख सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे इस तरह से, तो बीच में आपको ट्रिप मीटर मिलेगा जो आपको इन्फॉर्मेशन शो करता है गाड़ी की स्पीड हो गई, कितना आप ट्रैवल कर चुके हैं, माइलेज हो गया, time, trip A, trip B, ये सारी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पर शो होती है। बाकी यहाँ पे आपको आरपीएम दिख जाएगा गाड़ी का, गाड़ी का ऑयल टेम्परेचर यहाँ पर शो होगा आपको, फ्यूल इंडिकेटर आपको इधर मिलेगा, बाकी वाइन लाइट्स बीच में इस तरह से यहाँ पर आपको शो हो जाएंगी। तो ठीक है, इस तरह से रेनॉल्ट भी ऊपर लिखा हुआ है। और स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की बात करता हूँ यहाँ पे, तो खाली टिल्ट वाला ऑप्शन मिलता है, टेलीस्कोपिक ऑप्शन नहीं मिलेगा। बाकी यहाँ पर देखें तो नॉर्मल सा आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, ऊपर आपको टच स्क्रीन मिल जाती है इसके ऊपर वाले वेरिएंट में। पर लेकिन इसका जो डिज़ाइन है वो मुझे अच्छा लगा, डिफरेंट सा, थोड़ा अजीब सा है, लेकिन ठीक है, अच्छा है। नीचे यहाँ पे आपको मैनुअल एसी मिल जाता है और यहाँ पर देखेंगे तो एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी आपको मिल जाएगा। अच्छी स्पेसिंग है तो फ़ोन के साथ साथ काफ़ी और स्टफ भी आप यहाँ पे कैरी कर सकते हो। ये इसका गियर नॉब हो गया और यहाँ पे काफ़ी अच्छी अमाउंट में स्पेसिंग है, तो मतलब वाटर बॉटल के साथ साथ आप कोई भी और स्टफ भी यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। दो छोटे कप होल्डर का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलता है। थोड़ी स्पेसिंग आपको यहाँ पे भी मिल जाती है, तो कुछ स्टफ आप यहाँ पे भी कैरी कर सकते हो। और ग्लव बॉक्स की बात करें तो ग्लव बॉक्स का साइज़ भी काफ़ी बड़ा है, तो जैसा आप गौर कर सकते हैं मतलब कैबिन स्पेस तो अच्छी है, साथ ही साथ जो एडिशनल जो स्पेसिंग होती है ना यहाँ पे, मतलब जो फ़ोन रखने के लिए वाटर बॉटल होल्डर हो गया, ग्लव बॉक्स स्पेसिंग हो गई, जो एडिशनल और स्पेसिंग होती है वो भी आपको अच्छी मिलती है। तो स्पेसिंग में तो इस गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी सारा सामान आप इस गाड़ी में कैरी कर सकते हो अपने family के साथ साथ, तो ये बात बहुत अच्छी है। यहाँ पे देखिए दो छोटे कुछ ऑप्शन और भी है, तो इसमें भी आप छोटी मोटी चीज़ें भी रख सकते हैं। बाकी सेफ्टी की बात कर लूँ तो यहाँ पर आपको टू एयरबैग्स मिल जाएंगे ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए। बाकी four star global NCAP rating तो यहाँ पर आपको मिल रखी है। बाकी एबीएस मिल जाएगा, ईवीडी आपको मिल जाता है, चाइल्ड सेफ्टी, इंजन इमोबिलाइजर ऐसे सेफ्टी फीचर्स है वो यहाँ पर आपको मिलते हैं। तो ठीक है, अब सेफ्टी में भी ये गाड़ी स्टैंड आउट कर जाती है। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर आपको आ, कोई मिरर का ऑप्शन नहीं है, बस एक क्या कहते हैं ना कोई आपको स्ट्रैप, हाँ एक स्ट्रैप मिल जाता है, इधर दे रखा है स्ट्रैप आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको कोई मिरर का ऑप्शन नहीं है। बाकी इस तरह से नॉर्मल सा आपको ये मिल जाएगा। लाइट आपको इस तरह से हेलोजन में मिलती है यहाँ पे।